हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे CTET me tukka kaise lagayen। जी हाँ, तुक्का लगाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, क्योंकि तुक्का तो सभी लगाते हैं, लेकिन तुक्का लगाने का फायदा यह है, तुक्का लगाने का मकसद यह है कि कितने ज्यादा नंबर आप बढ़ा पाते हैं, कितने मैक्सिमम नंबर तक आप पहुंच पाते हैं। तो सबसे सटीक, सबसे बेहतरीन तुक्का क्या है वो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। देखो, जितनी तैयारी आपने करनी थी उतनी कर चुके हैं, चाहे आप चार महीने से तैयारी कर रहे हो या चार दिन से तैयारी कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने कितनी भी मैक्सिमम तैयारी कर ली हो, कितनी भी बेहतरीन तैयारी कर ली हो या बहुत कम तैयारी की है, अभी तक कुछ भी पढ़ा नहीं है, बिल्कुल जो है अभी तक तैयारी नहीं की है, दोनों के लिए आज की इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आपने बहुत बेहतरीन तैयारी की है, आप एग्जाम में या प्रैक्टिस सेट में या मॉक टेस्ट में आप जो है डेढ़ सौ में से एक सौ दस नंबर, एक सौ पंद्रह नंबर लेके आ रहे हैं, तो आपके जो बचे हुए चालीस पचास नंबर हैं, पैंतीस नंबर है, उनको भी कैसे खींचा जाए, उन नंबर में आपके एक सौ दस से एक सौ तीस तक या एक सौ चालीस नंबर तक आपको कैसे पहुंचाया जाए, या फिर अगर आपके जो है केवल पचास साठ नंबर अभी आ रहे हैं, आपने तैयारी बहुत बेहतरीन नहीं की है, आप फेल हो रहे हैं, मतलब पचास नंबर डेढ़ सौ में से आ रहे हैं, तो पचास साठ नंबर से सौ नंबर तक कैसे पहुंचाया जाए उसकी भी बात करूंगा। तो मेन मकसद है हमारा CTET में पास होना। देखो, सबसे मेन मकसद हमारा यह है कि CTET की मार्कशीट पे पास लिखा हुआ आना चाहिए। आपसे ये कोई नहीं पूछ रहा कि आपने तुक्का लगा के CTET को पास किया है या बिना तुक्के के किया है, ये आपसे कोई भी नहीं पूछने वाला। मेन मकसद है कि आपकी मार्कशीट पे पास लिखा हुआ आ जाना चाहिए। और आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ही tukka trick बताने वाला हूं, जबरदस्त, जो कभी फेल नहीं होती, कभी फेल हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये सिर्फ कोई तुक्का नहीं है, बल्कि एक पूरा साइकोलॉजिकल एनालाइटिक्स के हिसाब से और पूरा जो है लॉजिकल थिंकिंग के हिसाब से बनाया गया एक पूरा सटीक तरीका है, जो बिल्कुल एनालाइज करके और एग्जामिनर की साइकोलॉजी को समझ करके ये tukka trick बनाई गई है। तो इससे बेहतरीन तरीका आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं। इस तरीके से आप अपने एग्जाम में तीस चालीस नंबर तक बढ़ा सकते हैं और आप एग्जाम को पास कर सकते हैं, पास ही नहीं बल्कि उसमें बेहतरीन नंबर लेके आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करना बनता है। आज के इस वीडियो पे कम से कम बीस से पच्चीस हजार लाइक पहुंचने चाहिए, इससे कम में काम नहीं चलेगा, क्योंकि इतनी जबरदस्त और इतनी बैकग्राउंड वर्क करके आया हूं कि आपके लिए बेहतरीन चीज लेके आया हूं। और चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर बनता है, बिना चैनल को सब्सक्राइब किए मत जाना, क्योंकि ये चीज आपको इतनी बेहतरीन चीज कोई नहीं दे सकता। और इसके अलावा आपको इतनी सारी क्लासेस और इतनी तैयारी इतने महीनों से मैं आपको लिए करा रहा हूँ। तो जितने नए बच्चे हैं वो चैनल पे विजिट करके अपनी ट्रिक वाली वीडियोस देख सकते हैं। मैं शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक्स आपके लिए लेके आ रहा हूं जो एग्जाम में आपको नंबर इंक्रीज करने में काम आती है। हर टॉपिक की ट्रिक आपको चैनल पे मिल जाएगी, मैराथन क्लासेस आपको मिलेंगी, प्रीवियस पेपर की प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो भी चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेहतरीन चैनल है, प्रीमियम कंटेंट मिलता है यहाँ आपको एकदम सटीक वाला। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। और एक चीज और, एग्जाम के बाद इस वीडियो को सेव कर लो। एग्जाम के बाद जो है इस वीडियो के नीचे आके एक बार कमेंट जरूर करना कि सर इससे जो है हमें कितना फायदा मिला है और हम पास हो गए हैं, ताकि मुझे भी पता चले कितने बच्चे जो है हमारी ये वीडियो देख के गए थे, है ना। तो सब लोग जो है इस वीडियो को सेव कर लो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। चलिए शुरू करते हैं हम आपकी वीडियो आज की शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं स्टार्टिंग में ही, क्योंकि बात में शायद भूल सकते हैं, और वो ये है कि नोट्स पर आपके आज ऑफर निकलने वाला है। तो नोट्स आपके बहुत सटीक हैं। पिछले एग्जाम में अभी जो जनवरी 2024 का एग्जाम हुआ है उसमें 126 नंबर फंसे थे नोट्स के फर्स्ट मतलब फर्स्ट पेपर में एग्जाम के, CTET के फर्स्ट पेपर में, और सेकंड में 122 नंबर फंसे थे। और इससे पिछले वाला जो एग्जाम हुआ था अगस्त 2023 में, उसमें 120 नंबर आपके नोट्स में से फंसे थे। तो ये नोट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन ज़बरदस्त कंटेंट है और इतने शॉर्टकट में है, इतने ईजी लैंग्वेज में है कि केवल दो दिन में आप पढ़ सकते हैं। तो अगर एग्जाम से दो दिन पहले भी ये वीडियो देख रहे हो, डेढ़ दिन पहले भी देख रहे हो, तो भी ये नोट्स ले लेना आप। और इस नोट्स पे अगर आज ही देख रहे हो तो आज शाम को चार बजे इस पे ऑफर निकलने वाला है, फिफ्टी परसेंट फ्लैट एकदम, यानी कि पहले से ही थर्टी थ्री परसेंट मैंने आपको जो है इस पे ऑफर दे रखा था, यानी कि ये छह सौ रुपए के नोट्स आपको चार सौ में मिल रहे थे और दोनों पेपर के फर्स्ट सेकंड दोनों के लोगे तो छह सौ में मिल रहे थे। लेकिन अब उस पर भी फिफ्टी परसेंट और ऑफ दे दिया है, अब चार सौ के नोट्स केवल दो सौ में मिल रहे हैं आज की डेट में। वजह यही है कि बहुत सारे गरीब बच्चे हैं, गाँव ग्राम से आते हैं बहुत सारे बच्चे, या कुछ उनके हालात ऐसे हैं, बार बार कमेंट कर रहे थे सर थोड़ा सा कम कर दो, तो इसको देखते हुए ताकि सभी लोगों का फायदा हो सके, क्योंकि भैया पूरा पेपर इसी में से फंस रहा है। तो मैं भी चाहता हूं कि ज्यादा बच्चे पास हों, भाई हमारे जितने स्टूडेंट हैं सभी पास हो जाएं हमारे चैनल से जुड़े हुए, इसलिए इस पर ऑफर निकाला है। और आज शाम चार बजे से लेके और छह बजे तक केवल दो घंटे ऑफर निकलेगा, तो इसके बीच में जितने बच्चे नोट्स ले सकते हैं ऐप से जाके वो ले लेना, जितने फायदा उठा सकते हैं उठा लेना। और कहाँ से मिलेंगे, ये ऐप है हमारा SA teacher academy, play store पे आपको मिल जाएगा। जो चैनल का नाम है सेम वही नाम है, SA teacher academy, play store से डाउनलोड करोगे और इस पे जो है अपना फ़ोन नंबर डाल के लॉगिन करना। लॉगिन करने के बाद जो है यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन खुल के आ जाती है और उस पर आप जो है वहाँ से नोट्स बाई कर सकते हैं। सामने आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, उस पर क्लिक करोगे नोट्स पे तो बाई नाउ का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो शाम को चार बजे के बाद ले सकते हैं आप, बिल्कुल याद रखना डेट आज की ही है और आज ही आपको जो है ऐप पे जाके नोट्स ले लेना है, ठीक है जी, क्योंकि इसके बाद आपको कोई बुक नहीं पढ़नी, कोई क्लासेस नहीं करनी। अब यहाँ पे इसके बाद काम खत्म हो जाएगा। ये सबसे सटीक रणनीति है कम समय में CTET को क्रैक करने की, और जो बचा है आपका वो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ तुक्का कैसे लगाएं। तो चलिए शुरू करते हैं जबरदस्त क्लास आज की। हाँ जी, देखिए तो यहाँ पे हम बात करेंगे आज का CTET tukka trick. देखो यहाँ पे मैंने आपके सामने एक आंसर की भी लिखी है, आप अगर देखेंगे यहाँ पर तो मैंने अभी लेटेस्ट एग्जाम के आंसर की लिखी है, ताकि मैं आपको बिल्कुल सिद्ध करके दिखाऊंगा आज की वीडियो में कि इस तुक्के से कितने नंबर बढ़ते हैं और क्या तरीका होता है, वो सारी चीजें आज यहीं पे आपको सिद्ध करके दिखाऊंगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं हम अपनी। देखो सबसे पहले मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताता हूँ जो आजकल ट्रेंडिंग में चलती है कि किस तरह से आप तुक्का लगा सकते हैं, मार्केट में क्या तरीके चल रहे हैं। तो बहुत सारे आप लोग कई तरीके से इस्तेमाल करते हैं। जैसे फर सबसे जो है एक सबसे सटीक जो मतलब सबसे ज़्यादा जो चलना चलन में है, जो कि वो मुझे बहुत बेकार लगता है क्योंकि वो मुझे नहीं लगता काम आता है, वो ये होता है कि तीन तीन के जोड़े में या चार चार के जोड़े में लोग आंसर लगाते हैं। जैसे मान लीजिए आपको जो है कोई क्वेश्चन आता नहीं है, मान लीजिए यहाँ पे एक प्रश्न है पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन, इस तरह से जो है आपके आ रहे हैं, है ना।
पचपन, छप्पन, सत्तावन, इस तरह से मान लीजिए ये एग्जाम के ये क्वेश्चंस है आपके। तो आप क्या करते हैं कि जी तीन तीन के जोड़े में आंसर लगा लो। मान लो शुरू के तीन का आपने बी लगा दिया आंसर, इसका भी बी लगा दिया, इसका भी बी लगा दिया, फिर यहाँ पे सी लगा दिया, यहाँ पे सी लगा दिया, फिर यहाँ पे डी लगा दिया, यहाँ पे डी लगा दिया, ठीक है जी, यहाँ पे डी लगा दिया। इस तरह से जो आप लगाते हैं, लेकिन क्या ये आंसर आपका सही होते हैं या नहीं होते हैं? देखो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो कितने आंसर आपके, अगर अंदाजे से मैं लगाऊं आंसर की से मैच करके, पचास का बी है आपका, इक्यावन का बी है। अब अगर यहाँ पे मैं देखूं तो पचास मेरा कहाँ पे है, यहाँ पर देखो पचास यहाँ है, पचास का तो बी है, ठीक है, इक्यावन का चार है यानी कि डी, और बावन का आपका यहाँ पर तीन है यानी कि डी सी डी सी। तो क्या है आपका यहाँ पर जो है डी सी डी सी। तो यहाँ पे अगर मैं देख पा रहा हूँ तो आपने ये प्रश्न आपका गलत कर दिया, ये भी आपने गलत कर दिया और ये भी आपने गलत कर दिया। तो केवल एक प्रश्न अगर यहाँ पे आपका सही होता है तो चार में से केवल एक प्रश्न आपका अगर सही होगा तो ये कोई तुक्का नहीं है, मतलब आपका ये भी प्रोबेबिलिटी है कि ना ही हो, ऐसा भी हो सकता है। वजह क्या है इसकी, मैं आपको बताता हूँ कि इसकी वजह क्या है, क्यों ये आंसर आपका सटीक नहीं बैठते। वजह ये होती है, इनमें से ऐसा होता है कि जब आपको कोई आंसर आता हुआ होता है, मान लीजिए आपने ये माना कि यहाँ पर जो है आपको ये लगता है कि मान लीजिए बावन जो है ये आपको आता था, है ना, मान लीजिए ये प्रश्न आपको आता था, यहाँ पे मैं इसको फिलहाल के लिए अभी साफ कर देता हूँ, ठीक है। चलिए मान लीजिए हमने जो है आपका जो है बावन, मान लीजिए यही प्रश्न आपके आंसर की ये सही है, है ना, यही सही है मान लीजिए। अब बावन वाला आपको आता था, ये मुझे पता था कि बावन का तो बी ही सही होना है, है ना, बी ही सही होना है मुझे। तो इसमें क्या होता है आपका, ये प्रश्न मान लीजिए वाइगोत्स्की से आ गया कि वाइगोत्स्की के हिसाब से अधिगम में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है आपको पता है जी, समाज होता है, समाज पे ऑप्शन लगा दिया हंड्रेड परसेंट कंफर्म कि इसके बिना तो कोई आंसर राइट हो ही नहीं सकता। अब आप क्या करेंगे कि देखो इसके आसपास वाले दो दो तीन तीन के जोड़े लगाते हैं तो इसके पास वाले भी बी ही सही होंगे, तो आप क्या कर देंगे यहाँ पे तिरपन पे भी बी लगा देंगे, चौवन पे भी बी लगा देंगे, इस पे भी बी लगा देंगे। ये तरीका आप अपनाओगे। तो फिर क्या करा आपने, देखो गलत कर दिया ना, क्योंकि आप इसमें कहीं भी कभी भी अगर ये तरीका मान लो एक परसेंट काम आता भी होता तो आपने इसको फ्लॉप कहाँ कर दिया, क्योंकि आप ये कभी भी नहीं पहचान पाएंगे कि ये सीरीज किस नंबर से स्टार्ट करनी है। इसको इक्यावन से स्टार्ट करें, तिरपन से स्टार्ट करें, छप्पन से स्टार्ट करें, तेईस से स्टार्ट करें, बहत्तर से स्टार्ट करें, कहाँ से करें। जो प्रश्न आपको आता होगा <laughs> वहीं से आप जो है स्टार्ट कर दोगे। हो सकता है वो प्रश्न आपको ना आता हो, गलत वाला हो, अगर आपने उसका गलत आंसर उसी का गलत दे दिया तो नीचे के तीन और गलत करोगे, तो इसका मतलब आपकी ये tukka trick फेल हो जाती है, ये कोई काम नहीं आती। अब मैं आपको आगे बढ़ाता हूँ, एक एक करके सारी चीजें समझाता हूँ बेहतरीन तरीके से। देखो अब आगे क्या होगा, एक चीज और चलती है आपकी, आपके दिमाग में एक कॉन्सेप्ट होगा और वो ये होता है कॉन्सेप्ट कि भाई जो प्रश्न के उत्तर ऑल में दिए होते हैं ना, ऑल ऑफ अबव इस तरह के प्रश्न दिए होते हैं आपके, या फिर आपका सभी वाले प्रश्न होते हैं, ये आंसर आपके राइट होते हैं, मैक्सिमम बार आपके सही हो जाते हैं, तो जी सही लगा दो, है ना। लेकिन क्या हंड्रेड परसेंट हर बार ये सही हो जाएगा? नहीं होगा।
हर, हर बार ये कभी भी सही नहीं होता। और आजकल जो CTET में ट्रेंड आ रहा है ना, उसमें कभी भी आपका सभी वाला ऑप्शन राइट हो ही नहीं रहा है भाई साहब, हो ही नहीं रहा है। जैसे कि आपसे पूछ लेगा कि प्रतिभाशाली बच्चों की विशेषताओं के बारे में निम्नलिखित में से कथन चुनो। अब चार ऑप्शन देगा, इनकी बुद्धिलब्धि सामान्य बच्चों से अधिक होती है, <laughs> सॉरी। दूसरा दे देगा इन बच्चों इन बच्चों की ध्यान यानी कि अवधान जो होता है ना, अटेंशन वाला, ध्यान केंद्रित करने की क्षमता सीमित होती है। तीसरा नंबर दे देगा ये बच्चे दूसरों से मदद लेने पर निर्भर होते हैं। चौथा नंबर दे देगा आपको ये बच्चे सृजनात्मक होते हैं। और आगे नीचे ऑप्शन दिया होगा ए और बी, ए और सी, ए और डी, या फिर चारों सही, ए बी सी डी। अब आपके दिमाग में क्या आएगा, चारों सही भी वाला लगा दो जी, क्या सही हो गया? नहीं हो पाएगा, क्योंकि इन बच्चों की ध्यान अवधि कम होती है, ये बच्चे दूसरों पर निर्भर होते हैं, प्रतिभाशाली बच्चे हैं, ध्यान रखना। और ऐसे प्रश्न आपको हजारों करा चुका हूं अब तक मैं, जिसमें कभी भी आपका जो है डी वाला ऑप्शन राइट हो ही नहीं रहा है। मतलब मैक्सिमम दस क्वेश्चन करते हैं तो दस में से एक ही निकलता है जिसका ऑल सभी वाला आंसर सही होता है, वरना तो चुनने ही पड़ते हैं, चाहे वो सीडीपी हो, चाहे एसएसटी हो, चाहे ईवीएस हो, साइंस हो, कुछ भी हो। हर किसी में इसी तरह के CTET आजकल प्रश्न बना रहा है कि कभी भी आपका डी वाला ऑप्शन यानी कि ऑल ऑफ अबव वाला ऑप्शन आपका राइट हो ही नहीं रहा है, आपको छांटने ही पड़ रहे हैं उसमें से, चार में से पांच में से। झूम खेती का ही ले लो आप, सबसे आसान होता है। झूम खेती में भी पांच ऑप्शन देगा, पांचों कभी सही नहीं होते, उसमें से तीन ही सही होते हैं, दो गलत आपको अलग निकालने पड़ते हैं। ऑल ऑफ अबव वाला ऑप्शन कभी भी राइट आपका जा ही नहीं रहा है। और अगर किसी वजह से चला भी गया तो ये ज्यादा प्रश्न आते भी नहीं है, मुश्किल से पूरे CTET में दस पांच प्रश्न आते हैं, उनमें से भी दस पांच में से एक दो होगा जिसके ऑल ऑफ अबव वाला आंसर राइट हो जाएगा। तो ये तरीका भी आपका फ्लॉप ही माना जाता है, अब ये CTET में नहीं चलेगा आपका। अब उसके अलावा बात करें हम तो अब एक तो ये तरीका होता है सिंपल सा भैया कि आप आंख बंद करके किसी भी, भी लगा के आ जाते हो, जो मन में आता है कि चलो इसका डी आ जाता है, कभी अल्लाह का नाम लेके, भगवान का नाम लेके, जय माता दी, जय श्री राम, और इस तरह से जो है लगा दिया कि चलो आंख बंद की, हाँ जी हनुमान जी बताओ मुझे कौन सा आंसर, सी वाला बेटा लगा दे, लो लगा दिया सी। ये तरीका नहीं चलेगा, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें आपकी कोई सीरीज नहीं, कोई लॉजिक नहीं, कोई आपका जो है कोई इसमें फंडा है ही नहीं। इसमें यही है कि आपको आता हो या ना आता हो, गोला भर के आ जाते हैं, बस आपको गोला भरने से मतलब है। और आपने पहले भी ये चीजें करके देखी हैं, आपका ये तरीका काम नहीं आता है कभी भी। तो सही तरीका कौन सा है वो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। अब आते हैं हम अपने मेन फंडे पे। अब ध्यानपूर्वक समझ लेना क्या है लॉजिक। देखो सबसे बढ़िया लॉजिक क्या है, स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा क्योंकि आंसर की आपकी पूरी की पूरी लिखी है मैंने। देखो आपके जो ऑप्शन होते हैं ना, वो चार ऑप्शन आते हैं, या तो ए आएगा, या बी आएगा, या सी आएगा, या डी आएगा। भाई चार ही ऑप्शन होते हैं आपके एग्जाम का जो प्रश्न होता है आपका, उसके चार ऑप्शन है। अब चार में से कोई एक सही लगाना होता है आपको। अब देखो आपके क्वेश्चंस कितने हैं, आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन है टोटल। अगर डेढ़ सौ को मैं चार भागों में डिवाइड करूं तो मेरे पास कितना आता है, यहाँ पे थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आता है, मैं अड़तीस लिख लेता हूँ इसको।
37.5 के आसपास आता है, मैंने 38 लिख लिया। एग्जामिनर जो करता है आपका, एग्जामिनर की साइकोलॉजी बता रहा हूँ, जब आपको प्रश्न 150 दे रहा है तो 150 में से लगभग 40 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसका आंसर ए ही होगा, लगभग 35 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनका आंसर बी ही होगा। पूरे एग्जाम में बता रहा हूँ, लाइन से नहीं, काट काट के। लेकिन अगर आप पूरे में गिनती करोगे तो आपका आंसर इसी तरह से आते हैं कि बी वाला आपके सी वाले भी 35 हो जाएंगे, डी वाले 38 या 37 हो जाएंगे, इस तरह से आपके आते हैं। चार भागों में डिवाइड करता है उस तरह से। अब ये बात कितनी सच है कितनी गलत है वो आपको अभी दिखा देता हूँ। चलो, आप सोचेंगे कि अपनी तरफ से तो नहीं बता रहे, नहीं, आप कोई भी एग्जाम की आंसर की उठा के देख लो, CTET में जितने पेपर हुए हैं आज तक के, सबसे लेटेस्ट वाली आपको दिखा रहा हूं, आप चाहें तो अपनी देख सकते हैं। यह है जनवरी 2024 के आंसर की, जनवरी 2024 के आंसर की है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इसमें देखेंगे तो मैं आपको इसको थोड़ा सा छोटा कर रहा हूँ ताकि आपको पूरी स्क्रीन दिख सके, है ना। देखो यहाँ पे थोड़ी और छोटी कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर मैंने पूरी आंसर की आपके सामने लिखी है, अब आप गिनती करोगे। ए वाले की अगर मैं गिनती करूंगा यहाँ पे, आप चाहे खुद कर सकते हैं। देखो 1 2 3 4 5, ठीक है जी, 6 7 8 9 10, ठीक है, 11 12 13, और यहाँ हो गया आपका 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41। 41 नंबर पूरी आंसर की में आपके जो है सिर्फ ए वाले सही हुए हैं। देखो मैंने यहाँ पर लिख भी दिया, इकतालीस ए वाले, बी वाला आप गिनोगे 37 सही है इसमें से, सी वाले गिनोगे 44 सही है, डी वाले गिनोगे 27 सही है, यानी कि लगभग चार भागों में बांटा जाता है। इस आंसर की में डी वाले थोड़े से कम आपके आए हैं, लेकिन मैक्सिमम हर आंसर की में मैंने आपका हमेशा, मैंने सारी 2011 से अब तक की सारी आंसर की का एनालिसिस करके तब आपको बता रहा हूँ। 2018 वाले में तो बिल्कुल बराबर बराबर थे और हर किसी में कभी भी 30 से नीचे नंबर नहीं आते किसी भी ऑप्शन के। तो ये आपके जो है इक्वल इक्वल बांटे जाते हैं, ये बात आपको मान लेनी है 100%, क्योंकि ये पूरी एनालिसिस के बेस पे बता रहा हूँ, आप चाहें तो खुद से चेक कर सकते हैं। अब इसी प्रकार से ए बी सी डी के आपके इसी तरह के प्रश्न आएंगे। मान लीजिए यहाँ पर जो है, मान लीजिए ए वाले जो है आपके यहाँ पर 38 आ जाते हैं, है ना। मान लीजिए बी वाले जो है आपके 37 आ जाते हैं, मान लीजिए सी वाले 35 और डी वाले भी आपके 35, इतने क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं, हो जाएंगे ये मेरे ख्याल से। आ, आप इसको देखोगे तो 38 और 37 कितने हो जाएंगे भैया आपके, थोड़े से कम हो रहे हैं ना। 37 और 38 कितने होते हैं, 8 और 7 15, बचा एक आपके पास, तो 75 ये हो गए आपके और 70 ये हो गए, तो ये भी 75 करने चाहिए थे। मान लीजिए चलो आपके डी वाले जो है यहाँ पर 40 हो जाते हैं, है ना। तो अब आपके 150 क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे, ठीक है, 75 और 75 150 हो जाएंगे। इस तरह से मान लीजिए डिवाइड करके आपके एग्जाम में जो है ये आ जाते हैं प्रश्न आपके, इस तरह से आ जाते हैं। अब आपको क्या करना है, अब देखो, मान लीजिए पूरे क्वेश्चन पेपर में आपको कितने प्रश्न आते हैं उस लॉजिक को लेके चलते हैं। सबसे एवरेज सबसे पहले लेता हूं, मान लीजिए आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन में से सौ क्वेश्चन आपको आते हैं, ठीक है जी, कितने? हंड्रेड प्रश्न आपको आते हैं, ये आपके आते हैं। बचे कितने आपके? पचास प्रश्न ऐसे हैं जो आपको नहीं आते हैं। तो अब आपको पचास प्रश्नों पे कैसे तुक्का लगाना है? अगर आपको सौ भी नहीं आते, आपको मान लीजिए अस्सी आते हैं, सत्तर आते हैं, तब भी बताऊंगा मैं आपको किस तरह से करना है, लेकिन एक एवरेज सबसे पहले लेके चल रहा हूँ, फिर एक एक स्टेप बढ़ेंगे आगे। अब आपको पचास नंबर पर तुक्का लगाना है, तो पचास नंबर पर तुक्का लगाने का सबसे बढ़िया तरीका यह है कि इनमें से कोई भी एक ऑप्शन पकड़ो, ए बी सी डी में से चारों में से कोई एक ऑप्शन पकड़ो और पचास के पचास पे एक ही ऑप्शन भर दो। क्या कह रहा हूं, ध्यानपूर्वक समझ लो। एक ही ऑप्शन को पकड़ना है और पचास के पचास पे एक ही ऑप्शन भर देना है। लेकिन क्या उससे कितना फायदा हो जाएगा, क्या आपके पचास के पचास सही हो जाएंगे? नहीं होंगे। इसकी भी एक टेक्निक है कि आपको कौन सा ऑप्शन पकड़ना है, क्योंकि जरूरी नहीं, मान लीजिए आपने जो है अगर ए वाले ऑप्शन ऑलरेडी आपने इकतालीस कर रखे हो, है ना, मान लीजिए ए वाले इकतालीस क्वेश्चंस आपने सही कर रखे हो और ए वाला ही आपने पकड़ लिया ऑप्शन, तो आपका एक भी नंबर नहीं बढ़ेगा, क्योंकि इकतालीस ऑप्शन पहले से यूज कर लिए हैं, अड़तीस ही थे, तीन तो पहले ही गलत करे बैठे हो, माइनस में जाओगे। मतलब एक भी ऑप्शन बढ़ने का आपका कोई चांस नहीं है अगर आपने ए पकड़ लिया। तो अब पकड़ें कैसे, कौन से ऑप्शन को पकड़ना है जिससे आपके नंबर बढ़ जाएं? डी वाले को पकड़ें, सी वाले को पकड़ें, ई वाले को पकड़ें या डी वाले को पकड़ें? कौन सा एक ऑप्शन होगा जिसको आप पकड़ेंगे जिससे आपके नंबर बढ़ जाएंगे, उसको समझना है। इसमें क्या करना होता है आपको, देखो इसमें क्या करना होता है आपको, सबसे पहले आपको जो हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं आपने जो सही किए हैं, पहला लॉजिक तो ये है कि आपको वही प्रश्न सॉल्व करने हैं जो आपको आते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है कि जो नहीं आ रहा है उस पर भी आप जो है हैंड टू हैंड ही तुक्का लगाते जा रहे हैं और हैंड टू हैंड ही उसका गोले भरते जा रहे हैं, फिर तुक्का लगाने का कोई फायदा नहीं होगा। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना है कि जो नहीं आ रहे हैं उनको छोड़ते जाना है। रैंडमली छूटेंगे, एक साथ नहीं छूटेंगे। मान लीजिए एक से पांच तक आपने कर दिया, ए भी आता है, बी भी आता है, तीसरा भी, चौथा भी, पांचवा भी आता है, छठा आपको नहीं आता, सातवां भी नहीं आता, आठवां आता है, नौवां आता है, दसवां नहीं आता, ग्यारहवां नहीं आता, बारहवां नहीं आता, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह सब आते हैं, उन्नीसवां नहीं आता। जो नहीं आते उनको छोड़ते जाना है। रैंडमली ही छूटेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, रैंडमली ही छोड़ते चले जाओ। जो नहीं आ रहा उसको छूना नहीं है, उसको हाथ नहीं लगाना, वरना आपका तुक्का फेल हो जाएगा। अगर आप करेंगे ना कि यार चलो लगा ही देता हूँ इसका भी, तो गलत हो जाएगा मामला, आपका तुक्का काम नहीं करेगा। जो आते हैं, जो प्रश्न आपको आते हैं सटीकली, वही आंसर लगाने हैं, वही ओएमआर में भरना है। जो नहीं आते वो छोड़ते जाना है, क्योंकि उन पे लगाएंगे लास्ट में तुक्का। अब देखो कैसे लगाएंगे। मान लीजिए आपने सौ क्वेश्चंस आपको आते हैं, इनमें से आपने कौन से ऑप्शन लगाए हैं ये देखते हैं। इनमें मान लो आपने चार ही ऑप्शन लगाए होंगे, ए, बी, सी और डी। अब मान लीजिए ए वाले आपने तीस लगा दिए, ठीक है, बी वाले भी आपने तीस ही लगा दिए, ठीक है, सी वाले आपने पच्चीस लगा दिए, तो अब आपके पास बचेंगे कितने? आपके मान लीजिए यहाँ पर कितने आपके पास जो है कितने बचेंगे, साठ तो ये हो गए, आ, साठ और पिचासी हो गए, तो पंद्रह बच रहे हैं आपके पास में, है ना। इस तरह से आपने गोले भरे, मान लीजिए ये गोले आपने भरे हैं। अब आपको क्या करना है, जो गोले सबसे कम भरे हैं आपने, मान लीजिए डी वाले को, और ये ये आप चेक कैसे करेंगे, ये करेंगे आप अपनी ओएमआर शीट से। अब आप ये कहोगे कि ओएमआर चेक करने का उतना टाइम हमें CTET में मिलेगा एग्जाम में या नहीं मिलेगा, वो मैं भी बता रहा हूँ आपको कि कितना टाइम मिलेगा कितना नहीं मिलेगा। देखो आपको इस तरह से अपने गोले चेक करने हैं ओएमआर में गिन के, जैसे मैंने अभी आपको आंसर की में चेक करवाया है इधर से, इसी तरह से आपको गिनती करनी है अपनी ओएमआर शीट में। मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह इस तरह से लिखा, आपने भर रखे हैं A A B C C D A B D D C C C. अब आपने गिना तो मेरे ए वाले एक दो तीन चार, नहीं एक दो तीन, बस तीन ही यूज किए मैंने। सी वाले या बी वाले एक दो, बी वाला मैंने दो यूज किए हैं, सी वाले मैंने आपके जो है चार पांच यूज कर लिए। तो मैंने क्या देखा, सबको लिख लेंगे कि मैंने ए वाले दो यूज किए, बी वाले चार यूज किए, सी वाले सात यूज किए, इस तरह से लिख लेना है। अब चेक करना है सबसे कम कौन सी यूज किया, भाई दो वाला यूज किया है। क्लियर इतनी बात। अब ये तो आपको पता चली गया। अब देखो आगे क्या करना है, ध्यानपूर्वक आगे क्या करना है। आपको पता चल गया कि आपने जो है ये इस तरह से जो है अपने गोले चेक किए हैं। अब इनमें से जो सबसे कम यूज किया है उसी गोले को पकड़ना है, जो सबसे कम यूज किया है उस गोले को पकड़ना है, और जितने पचास बचे हैं उन पे सभी पे यही एक ऑप्शन लगा देना है। अब आपके कितने ऑप्शन, कितने आंसर बढ़ने की उम्मीद है ये चेक करते हैं। मान लीजिए आपने डी ऑप्शन पकड़ा, तो डी ऑप्शन के पूरी आंसर की में कितने आंसर सही थे, चालीस। पूरी आंसर की में, क्योंकि हमने ये लॉजिक निकाला है कि एग्जामिनर ने चालीस प्रश्न ऐसे दिए हैं जिनके आंसर डी थे। एग्जामिनर ने चालीस ऐसे प्रश्न दिए हैं जिनके आंसर डी थे। आपने कितने आंसर डी लगाए हैं, पंद्रह, यानी कि अभी पच्चीस ऐसे क्वेश्चंस बाकी हैं पूरी आपके पूरे प्रश्न पत्र में जिसके आंसर डी ही होने की उम्मीद है, और वो आंसर आपने यूज नहीं किए हैं क्योंकि सीधी बात है जितने यूज किए हैं उतने तो देख लिए। तो ये जो पच्चीस खाली हैं, क्योंकि इसमें से पंद्रह घटा लो, आपके पच्चीस नंबर जो खाली हैं वो आपके सही हो जाएंगे, यानी कि आपके पचास में से पच्चीस नंबर बढ़ गए। कितने नंबर आ रहे थे, सौ नंबर आ रहे थे, अब कितने नंबर आएंगे आपके, ट्वेंटी फाइव जोड़ दो, एक सौ पच्चीस नंबर आपके आएंगे। लो जी, पच्चीस नंबर आपके बढ़ गए अगर आप ये तरीका इस्तेमाल करते हैं। अगर आपने क्या गलती से ए ऑप्शन पकड़ लिया होता, अगर आपने ये एनालिसिस नहीं किया होता कि मैंने कौन सा ऑप्शन कितना यूज किया है ये चेक ना किया होता, और आपने डायरेक्टली आपने क्या कर लिया होता, ए ऑप्शन को पकड़ लिया होता, कितने आंसर राइट होते आपके, आठ नंबर बढ़ जाते। देखो घटेंगे तो कभी भी नहीं, माइनस मार्किंग तो है नहीं, तो घटेंगे तो कभी नहीं, चाहे एक नंबर बढ़े दो बढ़े, बढ़ेंगे जरूर। लेकिन हमारा त, हमारा उद्देश्य यह है कि ज्यादा नंबर कैसे बढ़ेंगे। मान लो अगर ए पकड़ा होता तो आठ नंबर बढ़ जाते, आपके हो जाते एक सौ आठ नंबर। लेकिन ये फेल जिनके नंबर सौ नहीं आ रहे हैं, जिनके अस्सी या अस्सी या सत्तर नंबर आ रहे हैं, वो उनके आठ नंबर बढ़ के भी कोई फायदा नहीं होना था। तो ये तरीका आपको देखना है कि कौन सा आपको जो है यहाँ पर ऑप्शन पकड़ना है ये चीज। अब मैं आपको और चीजें बताता हूँ कि किस तरह से जो है आप अपना लॉजिक आगे यूज करेंगे। अब देखो ये तो तरीका आपका ये था, यहाँ पे हो सकता है आपने कोई एक ऑप्शन ऐसा हो जो 15 भी सही ना किए गए हो आपके, हो सकता है आपने 15 की जगह 10 ही यूज किए हों, ये आपने 30 यूज कर रखे हों। अगर 10 ही यूज किए होंगे ना फिर तो आपके 30 नंबर बढ़ जाएंगे, फिर तो आपके 30 नंबर बढ़ जाएंगे, आपके 130 नंबर हो जाएंगे ये। और अगर आपके 100 नंबर नहीं आ रहे हैं, अब हम चलते हैं उनकी तरफ। मान लीजिए आपके कितने नंबर आते हैं, आपके 80 क्वेश्चंस आपको आते हैं, 80 क्वेश्चंस ही आपको आते हैं। और कितने क्वेश्चंस आपके छूट गए हैं, 70 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके छूट गए हैं, जो आपने सही नहीं किए। ये 70 क्वेश्चंस पे आपको क्या लगाना है, तुक्का लगाना है। अब 80 क्वेश्चंस आपको आपने सॉल्व किए, 80 में से मान लीजिए आपने ए वाले जो है कितने यूज कर लिए, 30, मान लीजिए बी वाले कितने यूज कर लिए, 30, सी वाले कितने यूज कर लिए, मान लीजिए आपने, मान लीजिए मैं मानता हूं आपने 10 यूज कर लिए, ठीक है। डी वाले भी फिर कितने यूज किए आपने, डी वाले भी आपने 10 ही यूज कर लिए, है ना। अब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन पकड़ेंगे आप, यहाँ पे ऑप्शन वो पकड़ना है, इसमें देखना है आपको कि कौन से एग्जामिनर ने कौन से प्रश्न का उत्तर ज्यादा दिया होगा, पर ये आपको पता नहीं चलेगा, है ना। तो ये तो आप कभी भी नहीं पता लगा सकते कौन सा आंसर राइट होगा, क्योंकि अभी आंसर की तो आपके सामने है नहीं। आपको यही लॉजिक लगाना है कि सबसे कम वाला कौन सा यूज किया है। अब आपने दो कम यूज कर रखे हैं, एक तो सी वाला, एक डी वाला, कोई दिक्कत नहीं आ रही, सी और डी में से कोई एक पकड़ लो। अगर आपका कभी सेम सेम आ जाए तो कोई एक, मान लीजिए आप सी पकड़ लेते हैं, तो सी अगर आप पकड़ेंगे तो आपके कितने नंबर बढ़ जाएंगे, आपके 25 नंबर बढ़ जाएंगे। कितने सही हो रहे थे, 80, अभी कितने हो जाएंगे आपके 110, सॉरी 105 होंगे, 105 नंबर आपके हो जाएंगे, यानी कि आप पास से भी बहुत ऊपर चले गए। फेल होने का तो सवाल ही नहीं उठता, मैंने पहले ही थंबनेल पे लिख दिया था, फेल होने का तो सवाल ही नहीं उठता, तो फेल तो आप नहीं हो रहे। तो यहाँ पे इस तरह से अगर आप यूज करते हैं तो आप फेल नहीं हो रहे, सीधी बात है। और अगर आप डी ऑप्शन पकड़ लेते तो कितने सही हो जाते आपके, डी पकड़ते तो 30 सही हो जाते और 80 प्लस 30 आपके 110 नंबर आपके सही हो जाते, ठीक है। अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो 80 भी सही नहीं कर पा रहे होंगे, है ना। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो 80 भी सही नहीं कर पा रहे होंगे। मान लीजिए आपके अपने क्षमता के आधार पे आप मान लीजिए आप अपनी क्षमता के आधार पे 70 नंबर सॉल्व कर पाते हैं। अगर इससे भी कम करोगे तो फिर तो क्या ही आपकी तैयारी है, है ना। फिर तो आपको CTET का एग्जाम तो क्या ही बोलूं, फिर 70 नंबर आप सही कर पाते हैं, है ना। तो 70 नंबर पे अगर आप लॉजिक लगाएं, या चलो मैं इससे और नीचे ले लेता हूं, मैं 65 ही ले लेता हूँ। आप कहेंगे सर बिल्कुल भी तैयारी नहीं की, पढ़ाई ही नहीं की, तो भैया 65 नंबर तो आपने इतना तो सीडीपी वगैरह पैडागोजी पढ़ी ली होगी कि 65 नंबर आप ले आओगे। अब आपके बच कितने रहे 65 नंबर के बाद में, 85 नंबर बच रहे हैं जिस पे आपको तुक्का लगाना है, है ना। तो 85 में से अब 65 है आपके, 65 में से आपने कितने यूज किए होंगे, मान लो ए वाले अगर आपने 20 यूज कर लिए होंगे, है ना, बी वाले आपने जो है 5 ही यूज किए होंगे, सी वाले आपने जो है मान लीजिए यहाँ पर आपने 3 यूज किए होंगे, और डी वाले आपने मान लीजिए कितने यूज किए होंगे, मान लीजिए आपने जो है यहाँ पे 30 यूज कर लिए होंगे, है ना, या 32 यूज कर लिए होंगे, 32 ही हो जाएंगे मेरे ख्याल से 65 पे अगर बात करेंगे तो, है ना।
नहीं ज़्यादा हो जाएंगे मेरे ख्याल से, एक मिनट रुकना। आ, ये हो जाएंगे पाँच और तीन आठ और दो दस, बचा आपके पास में एक दो तीन एक साठ, ये तो साठ हो रहे हैं ना। तो मान लीजिए आपने जो है यहाँ पर आ, मान लीजिए ये आपने दस यूज कर लिए होंगे बी वाले, ठीक है, इस तरह से आपने यूज कर लिए, ए वाले बीस, बी वाले दस, सी वाले तीन और डी वाले आपने बत्तीस यूज कर लिए। इस तरह से मान लो अगर आपने यूज कर लिए, अब आपने लॉजिक लगाना है कि मैंने सबसे कम कौन से पे यूज किए हैं। अब आपने सी वाला सबसे कम यूज कर रखा है तो सी वाला ही ऑप्शन आपके जितने पचासी नंबर बचे हैं। अब आप सोचोगे पिचासी नंबर का यूज करूं केवल पैंतीस नंबर के लिए, बाकी के तो गलती होने हैं। बेटा वो वैसे भी गलती होने हैं, अगर आप अपना दिमाग से ऐसी कहीं से कहीं से कुछ भी भटके आ जाओगे तब भी वो गलती होने हैं। अगर ये लॉजिक लगाओगे तो चांसेस है बढ़ने के। देखो अगर आपने तीन यूज किए हैं तो आपके कितने नंबर बढ़ेंगे, थर्टी टू नंबर आपके यहाँ पर सही होंगे। कितने, थर्टी टू। तो अब आपके पैंसठ कितने आ रहे थे पहले, आपके पैंसठ, थर्टी टू और आ जाएंगे तो कितने हो जाएंगे आपके पांच और सात, यहाँ पे नाइन्टी सेवन नंबर। आपका दूर दूर तक सांसों में अटकी हुई थी आपकी सफलता, यानी कि आप फेल हो गए थे। पैंसठ से कितना भी जो है छलांग लगा लेते, आप सत्तर कर लेते, पिछहत्तर कर लेते, छिहत्तर कर लेते, अठहत्तर कर लेते, लेकिन आप सत्तानवे नंबर पे जा रहे हो बेटा। अगर आप जो है खुद से कोई सा भी अपनी मर्जी से कि इसका चलो ये लगा देता हूँ, इसका बी, ऐसे ऐसे अलग तुक्का लगाओगे तो आप कभी पास नहीं हो सकते। आपको ये लॉजिक अगर लगाओगे तो गारंटी है कि आपके नंबर बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, आप कभी भी फेल नहीं हो सकते। तो यहाँ पे आपको पूरा लॉजिक समझ में आया। अब आप ये अगर आपके दिमाग में ये दुविधा आ रही है कि हमारे पास टाइम बचेगा या नहीं बचेगा, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट भी आपको करना है, तो मैं, मैं बता देता हूँ आपको कैसे करना है। देखो यहाँ पर आपका पूरा ढाई घंटे कभी भी आपके जो है यूज नहीं होने। अगर आप सौ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ये वाला लॉजिक मैं लगा रहा हूँ, तो आपने सौ क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, ना कि डेढ़ सौ। डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करने में ढाई घंटे लगते हैं, सौ क्वेश्चन सॉल्व करने में केवल आपको डेढ़ घंटा लगेगा, केवल आपको डेढ़ घंटा, यानी कि एक घंटा आपके पास अभी लेफ्ट है ये सारा एनालिसिस करने के लिए कि आपने कितने ऑप्शन कौन से यूज किए हैं। एक घंटा बहुत बड़ी, अगर आपने दो घंटे भी लगा लिए ना ये सौ क्वेश्चन करने में, तो तीस मिनट आपके पास बचेंगे, थर्टी मिनट्स। थर्टी मिनट्स में आप आराम से एनालिसिस कर सकते हो गिन करके कि कितने ऑप्शंस आपके कौन से आपने यूज कर रखे हैं। सौ क्वेश्चन को गिनने में तीस मिनट लगेंगे क्या? सौ क्वेश्चंस को गिनने में मुश्किल से चार मिनट लगेंगे और बाकी के पांच मिनट उसमें गोले भरने में लगा लो छांट करके, बस काम खत्म आपका। मुश्किल से तुक्का लगाने में, पूरा एनालिसिस करने में दस से पंद्रह मिनट से ज्यादा नहीं लगते। तो अगर किसी भी तरीके से आपने दस से पंद्रह मिनट बचा लिए अपने लास्ट में, और बचा ही लोगे क्योंकि आपको पूरे पूरा पेपर तो सॉल्व करना ही नहीं पड़ रहा, आधा ही सॉल्व कर लो, आधे पे तो तुक्का लगेगा। तो ये टाइमिंग आपको यहाँ से बचानी है और लगानी है तुक्के में। सिंगल सब्जेक्ट में ये तुक्का लगाने की भूल मत कर लेना। अगर आप कोशिश करोगे कि कोई एक सब्जेक्ट पकड़ के उस पे ही एक तुक्का लगा दूं तो वहां गड़बड़ हो जाएगी। आपको एनालिसिस अपने पूरे ही पेपर का करना है, पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चंस का ही एनालिसिस करना है। पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन में कौन से आपने सही लगाए हैं। और इसमें एक चीज का और ध्यान रखना, अगर आपने जो प्रश्न आपको नहीं आते होंगे उन पे भी आपने 10-15 पे गोले भर दिए, सोचा कि 10-15 तो लगा ही लेता हूं अपनी तरफ से, बाकी जो बचेंगे उन पे ये वाला तरीका अपना लूंगा, तो भी तरीका काम नहीं करेगा। क्योंकि जो आपने गलत भरे हैं, जो आपको नहीं आते थे, वहां आपने अपने ऑप्शन का यूज कर लिया। वही कहते हैं ना, आपके पास इतना ही खाना था, उसमें से आधा आप खा गए पहले ही, अब बचा हुआ तो आपको भैया बाद में तो देखना ही पड़ेगा बचा है नहीं बचा है दूसरों के लिए। तो यहाँ पर आप वो लॉजिक अगर आपने लगा लिया, मान लो नहीं आते थे और 15 नंबर आपने यूज कर लिया एवं ही गलत सलत, मैं चलो लगा लेता हूँ, अभी मेरे पास 50 तो बच रहे हैं, 50 पर लगा लूंगा तुक्का, लेकिन उन 50 पे जो तुक्का सटीक बैठता, ये वाला मान लीजिए आप लगाने की सोच रहे थे, वहीं यहाँ पे आपने गलत सलत भर दिया, उसमें डी भर दिया, बी भर दिया, सी भर दिया, ए के 15 तो यहाँ खा गए आप, तो सही क्या होगा फिर? तो ये गलती नहीं करनी आपको कि अपने मन से जो है गलत वाले आंसर भी सही करने हैं। जो आते हैं पहले उन्हें सॉल्व कर लो, जो नहीं आते हैं उन पर तुक्का लगा दो। यही आपका टेक्निक है, यही तरीका है, ठीक है जी। और ये तरीका आपको बहुत बेस्ट लगेगा, बहुत फायदा होगा। चलिए, वीडियो को लाइक करना जरूर बनता है और फीडबैक जरूर देना कमेंट में, और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ। अभी और भी ट्रिक्स आपके लिए लेके आऊंगा, नई नई तरह, तरह से नई नई चीज़ों की बहुत सारी क्लासेस लानी है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो, ठीक है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, नोट्स के लिए जो बताया था आपका, नोट्स ले लेना शाम को आज 4 बजे, क्योंकि ऑफर चल रहा है बेहतरीन वाला, इससे बेस्ट कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलना। ये नोट्स आपके कंप्लीट सिलेबस को कवर कर देते हैं कम दिनों में, बहुत शॉर्टकट तरीके से, और आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाता है। तो नोट्स जरूर ले लेना आज शाम को 4 बजे। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।